गूद नॉर्निंग स्टूडेंट लेट स्टार्ट मेस्ट अवर मेथ अंलाइन ग्लासे एंद यह स्टूडेंट और एक्सराइज 4.1 and question number 11 so dear students our question number 11 is and a person bought 3 properties एक व्यक्ति है जो 3 properties खरीदता है और उनकी cost दे रखिये है हमारे पास यहां पर if on selling all the 3 अगर वह इन 3 ओं को बेशता है 3 he earned a profit तो वह profit कमाता है 15,75,600 what was the selling price of all the properties देखो dear student इसमें वो 3 property खरीदता है सबकी अलग-अलग cost दी है और फिर उसको बेशता है तो उसके उपर उसको इतना profit होता है तो हमें इनकी selling price निकाल दनी है कि जब वो बेचेगा तो total कितने में बेचेगा okay student now our state the cost of first property हमारे पास दे रखा था और हमरे पास उन्होंने दिखाया था कि अगर उसने उनको बेचे है तो कितना profit हो और selling all of the 3 he earned profit उसने कितना profit कमाया है 15,75,600 रुपेज तो selling price of all the 3 properties तो हम इन 3 properties को देखो अगर हम इनका property का selling price निकलने तो हमारा total cost में इस profit को जो उसने earn profit किया उनको add कर देंगे तो उसकी property की selling price निकल के आ जाई तो अब हमारे पास जो उसकी selling price आई तो हम इनको add कर दिए 93,62,791 और जो उसका profit था 15,75,600 को add कर दिए तो हमारे पास answer यह आ गया तो हमारे पास answer आ गया 1 करोट 9,38,391 रुपीज तो selling price यह थी ओके students तो आपने इस question को अपनी fair notebook में करना है कि तो हम हमारे जादब हमारे चुपीज में करना है